करीब करीब 15 लाख रुपया बकाया राशी है और एक करूर रुपय का बैंक गारेंटी लिया था वो बैंक गारेंटी भी कंपनी ने हमारा पूरा पैसा निकाल लिया और हमारा जो पैसा है वो भी नहीं दे रहे हैं नमस्कार न्यूस फ़रनेशन देख रहे हैं आप मैं हूँ अनील रादानी पट्ना से इस वक्ती बड़ी खबर आ रही है जहांपे नकली तेल के बड़े कंसाइन्मेंट को फूट बिवाग की टीम ने पकड़ा है दरसल बाच करें तो कहीं न कहीं बीटे 21 दिसंबर को इस ग पताया जारा कि गरदादी बाग थाना चेत्र के अनिसाबाद इस्थित ये गोदाम है जहांपे 21 तारिक को फूट डिपार्टमेंट के अधिकारी यहां पहुचे थे और तमाम जो आवेदक के सूचना दिये गये थे उस आलोक में करवाई हुई थी गरसा कलब बात करें हम तो कहीं न कहीं सवा करोर से ज्यादा के रकम की ठगी का मामला ये पूरा निकल कर सामने आया जिसमें फूट डिपार्टमेंट के बिभाग की करवाई देखने को मिली है और वहीं इस पूरे मामले पर क्या कुछ जानकारी दे रहे हैं फूट डिपार्टमेंट के सेफटी अधिकारी आईए सीधे सुनबाते हैं आपको. अधिकारी पैकिंग हो जाए इस अधार पर सुरू में च्छापर मारी के लोगों के स्वास से बड़ा खिलवार किया जा रहा था इसे स्वास का खिलवार तो होगा यह सर अपना पर शबता था मैं अजय कुमार का सुज़चा भीकारी पट्ना उद्रेक विक्रम हैं हम यहां पहले इस कंपनी में SPG कंपनी के हम CNF थे कंपनी ने हमसे बैंक गारेंटी लिया हमें बताया कि वह इसका बहुत सेल होता है ऐसे वैसे और हमारा पैसा कंपनी नहीं हमारा पैसा दिया हमारे से बैंक गारेंटी लिया वो भी कंपनी ने रख लिया हमारा पैसा सारा रोक के ब लगता है बाटने की कम्पणी कोशिश कर रही थी तो, सर कोजान पर जान्कारी मिली तो, सर ने आखे यहां पर रोक टॉक किया कि रातों रात यह लोग कोशिश कर रहे थे कि घोधाम खोल के सारा समान गाइब कर दे हैं सर मौकें पर टैम से पोहँंच गया पूरा पैसा निकाल लिया और हमारा जो पैसा है वो भी नहीं दे रहे आप अपना नाम बता दे उद्रेक विक्रम तो जाहिर सी बात है जिस तरह से इस पूरे मामले में कारवाई फुट सेफ्टी डिपार्टमेंट की कारवाई जारी है वही अगर बात करें तो लगबग सवा करोर से भी जाड़ा का गवन का मामला यहां पंडिकल के सामने आया है जिसमें की उस कंपणी के मालिक छे मालिकों के खिलाब मामला दर्ज किया गया है और वहीं फूर्ट एंड सेफ्टी विभाग और गर्दनी वाग की पुलिस में के द्वारा यह पूरे मामले की जाच की जा रही है लागतार हमारी चोटी बड़ी खाबरों से अब डेट रहने के लिए देखते रहा है